पिचासी लाख का हाई प्रोफाइल मामला नहीं साहब, यह तो गलतफहमी थी। एक बार फिर सुभाष ने मारी अपने बयान से पलटी। विधायक धूड़ाराम का पूर्व ड्राइवर बयान से मुकरा। फतेहाबाद एसपी को बोला, न रुपए लिए न किसी को दिए, गलतफहमी दूर हुई, दबाव में था। जिस पर पत्रकारों ने जब सुभाष से विधायक के पीए राजवीर पर लाखों रुपए हड़पने के आरोप संबंधित पूछा तो क्या कहा, सुने उसकी जुबानी।
सुभाष जी। सुभाष आज आप एसपी से मिलकर आए हैं क्या बातचीत हुई है?
हमने दरखास्त दी है हमारे कोई गलत फहमी थी वो दूर हो।
नहीं क्या गलतफहमी रही? आपने प्रदर्शन किया धरना प्रदर्शन किया।
जो थी वो गलत फहमी थी दूर हो।
पचासी लाख रुपए की जो बार बार बात उठ रही थी इसमें कितनी सच्चाई है?
अभी गलत फहमी थी वो दूर से अभी गलत फहमी दूर।
नहीं विधायक जी से गलतफहमी दूर हो गई आपकी।
तो पचासी लाख रुपए कोई मामला नहीं था?
विधायक जी से गलतफहमी दूर हुई है या कौन सी गलतफहमी दूर हुई?
अभी गलत फहमी
पचासी लाख का जो मामला था झूठा था वो?
सबसे हो गई।
झूठा था वो?
आपको किसी ने भरमाया था जी?
सबसे हो गई गलत फहमी नहीं अभी गलत फहमी मेरी वो दूर हो
तो विधायक से कोई शिकायत आपको?
नहीं अभी किसी से मेरे कोई शिकायत
कोई शिकायत नहीं है।
नहीं सुभाष जी जो आप पचासी लाख रुपए कह रहे थे पब्लिक को देने हैं अब वो जनता आपसे मांगेगी नहीं।
वो बात हो गई उसको जो गलत फहमी थी वो दूर हो
इनकी आपको गलत गलतफहमी हो गई थी कोई है?
नहीं वो पचासी लाख रुपए देंगे विधायक किया कैसे? जो देने आपने।
या पचासी लाख का कोई मामला ही नहीं था।
वो गलत फहमी थी वो दूर हो गई।
अब सबसे गलतफहमी दूर हो गई है जी आपकी। ठीक है जी। ठीक है सुभाष जी।
फतेहाबाद पुलिस ने उस समय भारी सफलता हासिल कर ली जब फतेहाबाद में डॉक्टर अजय नारंग के घर से लाखों रुपए चोरी की घटना में दो महिलाएँ गिरफ्तार हुई। नकदी भी पुलिस ने बरामद की है। उक्त शातिर आरोपी महिलाएँ यह नकदी जमीन में दबा गुजरात के लिए निकल पड़ी। पुलिस ने दोनों महिलाओं को गिरफ्तार कर लिया। फतेहाबाद मॉडल टाउन में मंगलवार को दिन दहाड़े करीब 12 लाख रुपए की नकदी चोरी होने का मामला सामने आया तो पुलिस ने दो महिलाओं को काबू कर उनके उनसे लाखों रुपए की राशि भी बरामद कर ली है। महिला महिलाओं ने यहां रतिया मोड़ के किनारे अपने ठिकाने पर ही जमीन में रुपए दबाकर चल यहां से गुजरात के लिए रवाना हो गई थी, जिन्हें पकड़े जाने पर पुलिस ने दोनों महिलाओं की निशानदेही पर 9 लाख की राशि बरामद कर ली है। पकड़ी गई महिलाएँ मौसेरी बहनें बताई गई हैं। इस बारे पुलिस ने बीते कल मॉडल टाउन निवासी डॉक्टर अजय नारंग की शिकायत पर चोरी का मामला दर्ज किया था। पुलिस को दी शिकायत में डॉक्टर अजय ने कहा कि मंगलवार सुबह वह और उसकी पत्नी डॉक्टर इला नारंग दोनों मकान को ताला लगाकर अपने अस्पताल चले गए थे। बाद में उन्हें सूचना मिली कि उसके मकान का ताला टूटा पड़ा है। सूचना मिलते ही दोपहर करीब पौने दो बजे जब वे दोनों वापस घर पर पहुंचे तो जांच में पाया कि अलमारी का लॉकर टूटा पड़ा था और उसमें रखी लाखों रुपए की नकदी गायब थी। सूचना मिलते ही बस स्टैंड चौकी की टीम तुरंत एएसआई दिलीप कुमार के नेतृत्व में पहुँची और पड़ताल की। मकान मालिकों ने रोजाना यहां खाना मांगने आने वाली महिलाओं पर शक जताया, जो कि यहां लगे कैमरे के सीसीटीवी कैमरे के फुटेज में कैद हो गई थी। पूछताछ में बच्चे ने सीसीटीवी फुटेज में दिखी महिलाओं को अपनी बहन बताया। इसके बाद बच्चे की बुआ व फूफड़ को बुलाकर उन्हें हिरासत में लेकर पूछताछ की तो साथ ही उनके ठिकानों पर अन्य से भी पूछताछ की गई, जिसके बाद पता चला कि दोनों महिलाएं यहां से गुजरात जाने के लिए रवाना हो गई हैं। पुलिस ने दोनों को बीच रास्ते में ही पकड़कर फतेहाबाद लाई और उनकी निशानदेही पर नकदी बरामद कर उन्हें गिरफ्तार कर लिया। जानकारी मिली है कि दोनों ने नकदी यहीं अपने ठिकाने पर जमीन में दबाकर छुपाई हुई थी, जिसे बरामद कर लिया गया है। फतेहाबाद पुलिस ने दुकान से सामान चोरी मामले में दूसरे आरोपी को गिरफ्तार किया, जो कि भट्टू मंडी का बताया गया है। नकदी भी बरामद की गई है। थाना शहर फतेहाबाद पुलिस ने बिगड़ रोड स्थित एक दुकान से सामान लेकर फरार होने के मामले में कार्रवाई करते हुए दूसरे आरोपी को माचरा मंडी भट्टूकलां से गिरफ्तार किया है। पकड़े गए युवक की पहचान मनीष उर्फ नानू निवासी प्रतापनगर भट्टूकलां हाल माचरा मंडी भट्टूकलां के रूप में हुई है। उसे माननीय अदालत में पेश कर हिसार जेल भेज दिया गया। इस बारे पुलिस ने 23 जुलाई को बिगड़ रोड निवासी करतार सिंह की शिकायत पर मामला दर्ज किया था। उसने कहा था कि बिगड़ रोड स्थित उसकी दुकान पर दो युवक पांच पैकेट बीड़ी चोरी कर बाइक पर फरार हो गए। पीछा करने पर एक युवक को हुड्डा सेक्टर 10 से नशा करते काबू कर लिया गया था, जबकि दूसरा युवक मौके से फरार हो गया था। पुलिस टीम ने इस मामले में अब दूसरे आरोपी को गिरफ्तार कर हिसार जेल भेजा। राजकीय महाविद्यालय भट्टूकलां में हिंदी दिवस समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें निबंध लेखन, कविता वाचन और भाषण प्रतियोगिताएं करवाई गई। भाषण प्रतियोगिता में सतबीर सहारण प्रथम स्थान पर रहे, योगेश कटाला द्वितीय स्थान पर और कल्पना साकिया तृतीय स्थान पर रही। निबंध लेखन प्रतियोगिता में सुमन बीए अंतिम वर्ष की छात्रा प्रथम स्थान पर, संदीप अंतिम वर्ष के छात्र द्वितीय स्थान पर और संदीप बीए अंतिम वर्ष के छात्र तृतीय स्थान पर रहे। कविता वाचन में आदित्य बीए तृतीय वर्ष को विद्यार्थी प्रथम स्थान पर रहा, अंजू बीए द्वितीय वर्ष की छात्रा द्वितीय स्थान पर और दीक्षा बीए द्वितीय वर्ष की छात्रा द्वितीय स्थान पर रही। कार्यक्रम की अध्यक्षता महान हिंदी प्रेमी और महाविद्यालय प्राचार्य डॉक्टर सुदेश गुप्ता ने की। प्राचार्य डॉक्टर सुदेश गुप्ता ने विद्यार्थियों का से आह्वान किया कि वे अपने दैनिक जीवन में हिंदी भाषा का अधिकाधिक प्रयोग करें, भाषा के शुद्ध उच्चारण पर विशेष ध्यान दें। हिंदी राष्ट्रीय एकता को मजबूत करने वाली कड़ी है। बिना निज भाषा ज्ञान के राष्ट्र सभी क्षेत्रों में तरक्की नहीं कर सकता। डॉक्टर राजाराम विभागाध्यक्ष हिंदी ने कहा कि हिंदी दिवस मनाने का उद्देश्य हिंदी भाषा के राष्ट्र के प्रति उपकारों के प्रति कृतज्ञता प्रकट करना है। आज हिंदी व्यापार की, रोजगार की, संस्कार की, परिवार की भाषा बन चुकी है। स्वतंत्रता के पश्चात हिंदी ने प्रगति की है, लेकिन अभी भी उच्चतम ऊंचाइयों को छूना है। इस अवसर पर मंच संचालन बीए अंतिम वर्ष के विद्यार्थी योगेश ने किया। कार्यक्रम संयोजक डॉक्टर राजा राम रहे और प्रतियोगिताओं के निर्णायक मंडल में डॉक्टर सुभाष सिहाग, दिलसुख राम और हरीश कुमार शामिल रहे। इस अवसर पर डॉक्टर रेखा रानी, अमित कुमार, राजेश कुमार, अनिल कुमार, अनिल सहरावत, दीपक सिहाग और अनेक विद्यार्थी उपस्थित रहे। ग्रामीण आंचल के आदर्श पब्लिक स्कूल बनावाली ने एक बार फिर शिक्षा के क्षेत्र में अपना परचम लहराया। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड द्वारा घोषित 2021-2022 के सीनियर सेकेंडरी परीक्षा परिणाम में विद्यालय ने पूरे प्रदेश में दूसरा स्थान हासिल किया है। ग्रामीण आंचल का यह विद्यालय पिछले कुछ वर्षों से शिक्षा के क्षेत्र में लगातार अपनी छाप छोड़ रहा है, जहां पिछली बार 2019-20 में हरियाणा विद्यालय बोर्ड के सीनियर सेकेंडरी परीक्षा परिणाम में तीसरा स्थान हासिल किया था। अब एक कदम और आगे बढ़ते हुए इस बार पूरे प्रदेश में दूसरा स्थान हासिल किया गया है। इसके लिए शिक्षा बोर्ड विद्यालय के मुखिया को बोर्ड के वार्षिक अलंकरण समारोह में 17 सितंबर को ट्रॉफी देकर सम्मानित करेगा। इस पर विद्यालय प्राचार्य श्रवण राव ने कहा कि यह सब क्षेत्रवासियों के विश्वास और हमारे साझे प्रयास का परिणाम है, जिसके लिए उन्होंने बच्चों, अभिभावकों, अध्यापकों और सभी क्षेत्रवासियों को विद्यालय परिवार की तरफ से शुभकामनाएं दी। वह विद्यालय में अध्यापकों व बच्चों के बीच मिठाइयाँ बांटकर खुशी का इजहार किया। राजकीय माध्यमिक विद्यालय सुलखेड़ा में हिंदी दिवस के उपलक्ष्य में बच्चों ने विभिन्न कार्यक्रमों में भाग लिया। विद्यालय मुखिया जयदेव भारद्वाज ने बच्चों को जानकारी देते हुए बताया कि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास से हिंदी दिवस का आयोजन लगातार किया जा रहा है। भारत में विभिन्न प्रकार की भाषाएं बोली जाती हैं, लेकिन हिंदी भाषा सबसे ज़्यादा लोगों द्वारा बोली जाती है। भारत के किसी भी हिस्से में कोई भी नागरिक हिंदी में अपने विचार व्यक्त कर सकता है और दूसरों के विचार समझ सकता है, जबकि कई दूसरी भाषाएं उनको हम न तो बोल सकते हैं और न ही समझ सकते हैं। हिंदी भाषा में जैसा बोल बोला जाता है वैसा ही लिखा जाता है। हिंदी भाषा आम जन के भाषा है। भारत सरकार ने हिंदी भाषा को राष्ट्रीय भाषा का दर्जा दिया है। कहा भी गया है कि बिना राष्ट्रभाषा के कोई देश उन्नति नहीं कर सकता। हिंदी भाषा के महत्व को देखते हुए सरकार सरकारी कार्यों में हिंदी भाषा के प्रयोग की भरपूर कोशिश करती है।
कक्षा छः की साक्षी, कक्षा सातवीं के विनोद कुमार, तनिषा व राहुल, कक्षा आठवीं की पूनम ने अपनी कविताओं के माध्यम से जानकारियां दी। कक्षा प्रथम के प्यारे से बच्चे सुखवंत ने भी हिंदी वर्णमाला के स्वर बोलकर सुनाए।